Let's go ji, let's go, चलते हैं मोटो व्लॉगिंग करने। ये पार्थ ने रिकॉर्ड करी है लास्ट क्लिप, कितनी बेकार थी। एंड गुड न्यूज ये है कि भाई स्कॉर्पियो एन जो पेट्रोल ऑटोमेटिक है वो। चलो जी निकल गया हूँ मैं ब्रह्मास्त्र मूवी के लिए। अरे ब्रूनो <laughs> उठ गया भालू, खराटे ले रहा था, खराटे इत, इतने गहरे हैं ब्रूनो मेरे भालू। आज उठने में बहुत लेट हो गया। कल रात को क्रिकेट नेट्स में प्रैक्टिस करी ना एक घंटा, ऐसी थकावट हुई, इतनी कैलोरीज बन हुई, जो सोया हूँ मैं भाई होश ही नहीं था। अगले दिन दो ढाई बजे उठा हूँ, बताओ। तो एक और नया दिन, एक और नई जर्नी। आज है भैया नौ सितंबर दो हज़ार बाईस, मैं हूँ अभी गुड़गांव में। और मुझे कंफ्यूजन होगी भाई कि आज नौ सितंबर को God of War Ragnarok release हो रही है, जबकि वो होनी थी नौ नवंबर को। मैं दो तीन दिन पहले से ही भाई प्लान बना के बैठा हूँ कि नौ को रिलीज हो रही है, नौ को रिलीज हो रही है, और ये भूल गया कि नौ नवंबर था, नौ सितंबर नहीं था। अब आज मुझे जाना था करोल बाग लेने के लिए। अब मैं उठा ना, मैंने वैसे ही चेक कर लिया, मैंने कहा चलो चेक कर लेते हैं, कुछ लोगों ने वीडियो तो नहीं बनाई। तो मैंने चेक करा यार किसी ने डाली नहीं वीडियो। फिर मैं गूगल पे जाके देखा तो नौ नवंबर दिखा रहा रिलीज डेट। मैंने कहा वाह भैया अच्छा हुआ मैं गया नहीं, वरना पहुंच जाता तो हो जाता कांड। और ये अपने फाइनेंस चैनल या जो पॉडकास्ट चैनल है उसका फर्स्ट वीडियो है, इंट्रो वीडियो, मतलब शूट हो गई है, एडिट भी हो गई है, अभी बी रोल्स इसके ऊपर क्लिप्स लगाना बाकी है। होपफुली ये जो आने वाला वेडनेसडे है, मतलब आप ये व्लॉग देख रहे होंगे शायद से मंडे को, तो दो दिन बाद ही ये चैनल लॉन्च हो जाएगा, फर्स्ट वीडियो भी डल जाएगी, आप जाके चेकआउट कर लेना। नाम वाम अभी थोड़ा सोच विचार चल रहा है, बाकी जैसी हो जाएगा मैं आपको बता देगा। चलो जी मैं तो रेडी हो गया हूँ, फटाफट नीचे चलते हैं, काम निपटाते हैं अपने। और आज शायद से मैं बाइक भी निकालूंगा अपनी बारह पचास, कहीं पर जाना है, काम से जाना है वो तो बताऊंगा खैर। और इसके अलावा दाढ़ी भी बहुत ज़्यादा बड़ी हुई है, तो मैं सोच रहा था ट्रिम कर दूं, बट हमारी दिक्कत क्या होती है, जैसे मैंने एक किसी ब्रांड के लिए मान लो शूट करा है दो दिन पहले, अब उसमें तो मेरी बीयर्ड बड़ी है, अब जब तक वो अप्रूवल नहीं आ जाता ना लाइव करने का, तब तक भाई मैं कटवा नहीं सकता, क्योंकि अगर मान लो उन्होंने कहा कि ये पार्ट चेंज करना है, ये पार्ट रीशूट करना है, तो उस टाइम पे तो थी आधी वीडियो में दाढ़ी और अब है आधी वीडियो में क्लीन शेव है ना, तो समझ रहे हो। तो जब तक वो वीडियो का अप्रूवल नहीं आता तब तक ये उड़वा नहीं सकता मैं। और एक बार वो आ जाएगा फिर आज कल में ही मैं कर लूंगा, आज पता नहीं नहीं, नहीं आ पाएगा अप्रूवल, मंडे को ही आएगा। अब ये मंडे को ही कटेंगे बाल भी और बियर्ड भी। बहुत दिन बाद भाई मोटो व्लॉगिंग के लिए जाऊंगा, मतलब इतना टाइम हो गया बाइक से कहीं पे ना तो ट्रिप मारी है ना सिटी में चलाई है, तो मैंने सोचा आज ये भी हो जाएगा और जो काम करने जाना है वो बाइक में ही चले जाएंगे, गाड़ी में नहीं जाएंगे। गाड़ी तो रोज चलाते हैं, आज थोड़ी बाइक चला लेंगे, मौसम भी अच्छा है। फटाफट पहले इसको सेट करूँ मैं। ले जो मम्मी काले हो रहे हैं अखरोट, खराब है
तोड़ा है ताजा।
ये पैकेट वाला, फिर भी खराब है ये क्या फिर?
नहीं वो है साबुत तोड़ा।
अच्छा ठीक है, क्या हाँ हाँ नीचे ले जाऊंगा, बाहर ही रख दो। बाइक की चाबी भी नीचे ले ही जाता हूँ काम वाम निपटाने के बाद, ताकि वापिस ऊपर ना आना पड़े, सीधा नीचे से बाहर के बाहर ही कट लूंगा। अभी नहीं जा रहा मैं, चार बजे के आसपास जाऊंगा, अभी है एक डेढ़ घंटा। तो नीचे से सब लोग गए हुए हैं भाई खाना खाने के लिए, लंच ब्रेक चल रहा है। और ये वाला जो स्टूडियो मैंने लास्ट व्लॉग में भी आपको दिखाया था हमारा, पूरे अच्छे से रेडी हो गया भाई, मतलब इतना मस्त शूट हो रहा है ना इसके आगे। मतलब ये बैकड्रॉप है अपना, पीछे ये वाला थोड़ा एस्थेटिक के लिए लैंप लगा देते हैं, लेफ्ट और राइट में एल सी रहती है, नीचे वो वाली आर जी बी लाइट रहती है गोल गोल, ताकि ये पूरा लिटअप हो जाए। जैसे कोई अच्छी वीडियो तो बीच से ब्लू बैकग्राउंड कर देते हैं। ये वाली लाइट्स अपने फेस के लिए, और यहाँ पर हम बैठ जाते हैं। तो मैं आपको एक बार बैठ के दिखाता हूँ ये लगता कैसा है सेटअप। आपको मैंने बताया था पहले भी ब्लॉग में कि ये वाला सेटअप मैं फाइनेंस चैनल के लिए यूज़ करने वाला हूँ, जहाँ पर मैं पॉडकास्ट भी डालूंगा। और फाइनेंस से याद आया भाई, मुझे पहले समझ नहीं आता था कि कौन सा म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट करना चाहिए या फिर किसमें बेस्ट रिटर्न्स मिलेंगे। मैं कुछ टॉप फंड्स की पहचान उसके ही स्टार रेटिंग्स और पिछले कुछ सालों के रिटर्न के आधार पर करता था। बट मैंने देखा कि हर साल टॉप म्यूचुअल फंड्स ना चेंज होते रहते हैं और हर साल फंड में स्विच करने की मेहनत करने के बाद भी मुझे रिटर्न्स कुछ खास नहीं मिल रहे थे। इनफैक्ट एक डेटा है कि अगर आपने पिछले पंद्रह साल में टॉप फंड में इन्वेस्ट किया होता तो आपको सिर्फ चौदह परसेंट का रिटर्न मिलता, जो सेंसेक्स के तेरह पॉइंट पाँच परसेंट रिटर्न से थोड़ा ही ज्यादा है। तब भाई मुझे मेरे एक फ्रेंड ने ना ईटी मनी जीनियस के बारे में बताया। ईटी मनी जीनियस एक मेंबरशिप है जो इन्वेस्टर्स को उनकी रिस्क टॉलरेंस और इन्वेस्टमेंट होराइजन्स के लिए अलग अलग म्यूचुअल फंड पोर्टफोलियो देती है, जो कि के इन्वेस्ट करते हैं large size, mid size, small companies, international equities, डेब्ट और गोल्ड में। और फिर ईटी मनी जीनियस इस मिक्स को मार्केट कंडीशंस के हिसाब से चेंज करता है ताकि आप सभी मार्केट कंडीशंस में बेटर रिटर्न्स कमाएं। और भाई अगर आपने पिछले पंद्रह सालों में किसी भी सात सालों के लिए जीनियस के high growth mutual fund portfolio में इन्वेस्ट किया होता ना, तो आपको मिलते सोलह पॉइंट एक परसेंट के एनुअल रिटर्न। इसलिए भाई मैं तो अपनी इन्वेस्टमेंट के लिए ईटी मनी जीनियस यूज करता हूं। आप भी डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक से डाउनलोड कर सकते हैं ईटी मनी ऐप को। अब फटाफट से भाई अपने शूट निपटाए जाए जल्दी जल्दी, ताकि फाइनेंस चैनल के लिए ना अपने पास चार पांच वीडियोस का बैकअप बन जाए। उसके बाद ही हम वो चैनल लॉन्च करेंगे, ताकि एकदम से ना फिर वो भसड़ ना मचे कभी। हेलो पार्थ, कैसा है? खिला जल्दी से। वेरी गुड, चलो ऊपर ही चले जाओ, नीचे नहीं। मैंने तेरे को मना किया हुआ ना नीचे आने से, तू फिर सबको परेशान क्यों करता है? नहीं करेगा पक्का? प्यार से बैठेगा? चल फिर चला जा, जा गेट बंद कर दे पहले, ब्रूनो ना आ जाए। यार लग रहा है भाई बारिश आने वाली है। Let's go ji, let's go, चलते हैं मोटो व्लॉगिंग करने। बाइक तो अपनी मस्त साफ होगी ही, कपड़ा हटाते हैं। कितना टाइम हो गया भाई, मतलब इस बाइक को देखता हूँ ना अलग ही जोश सा आ जाता है देखते ही। हायाबुसा में उतनी फील नहीं आती थी देखने पे जो इसको देखने पे आती है। ये पार्थ ने रिकॉर्ड करी है लास्ट क्लिप, कितनी बेकार सी हिलाया जा रहा था, सारी धुंधली कर दी यार तू, बिल्कुल ही शर्म नहीं है क्या तेरे को। Let's see भाई इतने टाइम बाद बाइक अपनी स्टार्ट होती है या नहीं होती है। वैसे नई बाइक है, इतनी जल्दी बैटरी होनी तो नहीं चाहिए ड्रेन, लेकिन कुछ कह भी नहीं सकते। क्यों पार्थ, सही बोल रहा हूँ कि नहीं? है ना, सही बोल रहा हूँ? चलो चेक कर लेते हैं। पहले डालते हैं न्यूट्रल पे, एंड थ्री टू वन। ओ हो गई, फर्स्ट बारी में हो गई, बल्ले बल्ले शामा शामा। बाहर पीछे खिंचवाएगा बाइक को, जल्दी खिंचवा। एक तो महाभारत है भाई इस बाइक को ना रिवर्स करना। bmw भैया अगली जब भी बारह सौ पचास या तेरह सौ लॉन्च करो तो यार रिवर्स गियर जरूर डाल लेना। ध्यान से पार्थ, कहीं पैर पे चढ़ जाए बाइक तेरी। ये देखो बहुत मुश्किल हो जाती है। एक तो मेरी हाइट छोटी है ना, मतलब छोटी नहीं है, इस बाइक के हिसाब से छोटी है, तो मेरे पैर भी नहीं टिकते। बंदे गया तो पैर टिक जाए ना तो वो अपना पूरा जोर लगा पाता है, बट मेरे केस में मैं पूरा जोर लगा ही नहीं पाता अपना, तो किसी ना किसी की मदद लेनी पड़ती है। जैसे आज हमारी मदद शीशे में आप देख सकते हो पार्थ कर रहा है। गेट खोल दे पार्थ, गेट खोल दे, खींच पहले, खींच खींच, जोर लगा के। हईशा ओ यस, चलो मैं भाई फिलहाल जा रहा हूँ महिंद्रा के शोरूम में, डी एम महिंद्रा, जहाँ पर मैंने बुक करवाई थी भाई अपनी X U V seven hundred का ऑल व्हील ड्राइव वेरिएंट। और मैंने आपको दो तीन ब्लॉग पहले बताया था कि वो गाड़ी ना, वैसे तो मेरे को डेट जो महिंद्रा की तरफ से आई थी वो आई थी जून दो हज़ार तेईस अगले साल की, बट उनका ना शोरूम वालों का मेरे पास फ़ोन आया, सर एक गाड़ी अवेलेबल है, अगर आपको चाहिए तो ले लो। तो मेरे को चाहिए तो नहीं थी भैया, ऑब्वियसली बात है, बट दिक्कत क्या थी, मेरे भाई को चाहिए थी, मतलब ये दिक्कत नहीं थी पर थी, और महिंद्रा वाले मना कर रहे थे कि आपके ब्लड रिलेशन में ही दे सकते हैं। वो मेरे मतलब दूर का भाई है रिश्तेदारी में, सगा भाई होता फिर तो दे देता महिंद्रा, बट उनकी पॉलिसी है कि आप किसी और को नहीं दे सकते अगर अपने नाम से बुकिंग है। जैसे काफ़ी सब्सक्राइबर भी मेरे से कह रहे थे कि anmol भाई हमें बेच दो वो, तो ऐसा नहीं होगा भाई, मैं पहले वो खरीदूंगा फिर आपको बेचूंगा, तो वो सेकेंड ओनर हो जाएगी आपके लिए, इसलिए फ़ायदा नहीं है ना कुछ भी। उनतीस लाख की गाड़ी आप नहीं ले रहे हो बट ले होगे सेकंड ओनर में, तो क्या फ़ायदा हुआ है ना। तो फिर मैंने सोचा यार अब लेनी तो है ही नहीं खैर X U V seven hundred, उससे अच्छा अब उसको कैंसिल ही करवा देता हूँ, जो इक्कीस हज़ार रुपये ले दे रखे हैं वो वापस मिल जाएंगे। फिर मैंने सोचा चलो स्कॉर्पियो है ना रखे, वो इक्कीस हज़ार रुपये वापस लेने से अच्छा ना चेंज करवा लेता हूँ, क्योंकि कैंसिल करवाऊंगा तो महिंद्रा दस परसेंट काट के देगा, यानी कि इक्कीस सौ रुपये का नुकसान हो जाएगा। तो उससे अच्छा उस वाली बुकिंग को स्कॉर्पियो एन में चेंज करवा लेता हूँ। अब वो मिलनी तो खैर दो हज़ार तेईस चौबीस में ही है स्कॉर्पियो एन, क्या पता तब तक मूड बन जाए अपना लेने का, इसलिए अभी करवा के रख देंगे बस, है ना। इन भाई साहब ने गाड़ी में देखो पीछे नेटवर्क, वाईफाई के सिग्नल, बैटरी परसेंटेज सब लगा रखा है स्टिकर। सही है भैया, अगर ये रियल टाइम अपडेट होती रहती ना, जैसे बैटरी वाला इंडिकेटर फ्यूल टैंक से लिंक होता तो तो क्या मस्त कूल चीज़ हो जाती है ना। लो जी लो, पहुंच गए हैं महिंद्रा दे शोरूम। साडी बाइक नू जगह मिल गई है, वेरी गुड भाई। बस अब ये पीछे ले जाने में दिक्कत आएगी। अरे बंद है क्या शोरूम? भीड़ तो लग रही है भैया, अब ये नहीं पता खुला है कि बंद है, अंदर जाके चेकआउट करना पड़ेगा। ये देखो भाई दोनों स्कॉर्पियो खड़ी है, ये तो है क्लासिक वाली अपनी, और वो खड़ी है उधर स्कॉर्पियो एन। दोनों की अभी देखते टेस्ट ड्राइव लेके वो वाली। तो भाई ये प्राइस लिस्ट है अपनी स्कॉर्पियो एन की, और अपने को वही four wheel drive automatic diesel में लग्जरी आ रही है तेईस नब्बे की। तो ये ऑन रोड करते करते सत्ताईस अस्सी उच की पड़ी, यही है ना ऑन रोड प्राइस? हाँ सत्ताईस सत्ताईस के आसपास की पड़ रही है। अभी फिलहाल भैया जो वेटिंग बता रहे हैं वो अस्सी से पिचासी हफ्तों की, मतलब ऑलमोस्ट दो साल ही हो गए, हाँ, तो अभी जो डेट आएगी महिंद्रा से वो कब, दो हज़ार पच्चीस की नहीं चौबीस की?
पौने दो साल। चौबीस के।
ओ भाई साहब, दिखने में भाई साइज वाइज तो काफ़ी ह्यूज है, और अंदर से भी मतलब कहीं से लग नहीं रही कि स्कॉर्पियो है ये, क्योंकि ऑलरेडी इंटीरियर बहुत ज़्यादा अपग्रेड कर दिए गए हैं, जैसे कि ये लोगों की वजह से ही प्रीमियमनेस झलक रही है। बाकी अपना क्रूज कंट्रोल वगैरह, डिस्प्ले आप यहाँ पर देख लो, ये चीज़ देख लो, ये डीजल वाली है टॉप वेरिएंट, बट वो फोर व्हील ड्राइव नहीं है, तो वो वाली इनके पास अभी थी नहीं, ना ही टेस्ट ड्राइव के लिए है। बट कोई नहीं, मैंने बुकिंग फिर भी करवा दी, अब टेस्ट ड्राइव तो मिलेगी मिलेगी, देखा जाएगा। पीछे आप देख सकते हो स्कॉर्पियो एन ऐसे लिखा हुआ है, मतलब वही ऊंची लग रही है फॉर्च्यूनर से ना, मतलब लग रही है बराबरी की ऊंची ऊंची बड़ी सी ह्यूज गाड़ी। मैं तो पहली बार देख रहा हूँ आप अपने सामने, क्योंकि इससे पहले मैंने देखा नहीं था। बाकी ये नॉर्मल क्लासिक वाली है, इसमें भी काफ़ी ज़्यादा जो है चेंजेस कर दिए गए हैं, जैसे कि स्टीयरिंग व्हील भी काफ़ी प्रीमियम लग रहा है, ये भी चीज़ आप देख सकते हो। मतलब स्कॉर्पियो ना भाई दोनों क्लासिक भी एन भी अंदर से ना ह्यूज लगती है, ऊंची भी, खुली खुली चौड़ी चौड़ी, मतलब मस्त, आपको ना स्पेस का इशू नहीं आएगा। और अब तो ये क्लासिक भी प्रीमियम लग रही है, इसकी वेटिंग पता नहीं भाई। एन की तो हालत खराब हुई पड़ी है, अस्सी से पिचासी हफ्ते, मतलब दो साल भाई बंदे का मूड चेंज हो जाए, बंदा दस गाड़ियां खरीद ले इतने, मतलब जितने में वेटिंग देते हैं। बट कोई नहीं। और हाँ यार, वो जो अपनी X U V seven hundred थी ना, उसकी बुकिंग कैंसिल करनी ही पड़ेगी, क्योंकि चेंज वाली इनकी पॉलिसी है नहीं। मतलब आपको पहले कैंसिल करो इक्कीस सौ रुपये का नुकसान उसमें, फिर इसको बुकिंग करो अलग से इक्कीस हज़ार देके, और वो भी पता नहीं अभी कितने दिन में रिफंड होंगे, कुछ आता पता नहीं है। तो अभी तो फिलहाल जो है यही है स्टेटस। निकलते हैं भाई, पेमेंट मैंने कर दी इक्कीस हज़ार की, बस वो स्लिप दे रहे हैं काट के। पहले X U V seven hundred को इज्जत मिलती थी, यहाँ पे रखी जाती थी, अब उसको इज्जत कम कर दी गई है और उधर की साइड शिफ्ट कर दिया, क्योंकि क्लासिक और स्कॉर्पियो एन दोनों इनका न्यू प्रोडक्ट है, तो उसी की ऑब्वियसली ज़्यादा प्रमोशन चलेगी। इज्जत देख रहे हो ना उनको मिल रही है, इसकी इज्जत जा चुकी है। लो जी मिल गई अपने को स्लिप। और कहा था ना बारिश आने वाली है, देखो काले बादल आ गए और हल्की हल्की बूंदाबांदी भी शुरू हो गई है। एंड गुड न्यूज़ ये है कि भाई स्कॉर्पियो एन जो पेट्रोल ऑटोमेटिक है वो फाइनली टेस्ट ड्राइव के लिए भी मिल गई, तो चलो कर ही लेंगे अब। तो ये देखो भाई ये खड़ी वाइट कलर में, अपना फेवरेट कलर है वैसे तो, बट स्कॉर्पियो का दबदबा आपको पता ही है ब्लैक में ज़्यादा है। पेट्रोल है ना ये?
पेट्रोल ऑटोमेटिक,
मैनुअल है तो चलो कोई नहीं, हमें तो इंजन ही टेस्ट करना है, मैनुअल चला लेंगे। पेट्रोल में तो भाई तगड़ी पावर है, जैसे अपनी X U V seven hundred में थी, बट उसमें ना डीजल में कहीं ना कहीं कमी लगती थी मुझे, बट भैया बता रहे इसके डीजल में भी है प्रॉपर पावर, क्योंकि हमने तो भैया ऑल व्हील, अगर फोर व्हील राइड लेनी है तो वो डीजल में ही ऑप्शन है, पेट्रोल में नहीं मिलती है वो।
बिल्कुल प्रॉपर पावर, बिल्कुल जी बिल्कुल।
और फिर वही बात आ जाती है अपनी, जैसे X U V seven hundred थी वो तो थी ऑल व्हील ड्राइव, ये है प्रॉपर फोर बाय फोर वाला फोर व्हील। तो थार आई है वैसे शोरूम में आई है एक बार भी वो फोर व्हील ड्राइव वाली जो है,
कौन से? हाँ, मैनुअल में फोर व्हील ड्राइव है अपने पास अलग से।
उसमें क्या नो भी मिला अलग से?
हाँ, यहाँ अलग एक यहाँ लीवर है यहाँ।
अच्छा वो राउंड वाला है, घुमाने वाला है, जैसे अपनी एंडेवर में था उसी टाइप का था।
हाँ जी, बिल्कुल बिल्कुल।
तो एक बार इसकी ले लेते हैं भाई अच्छे से टेस्ट ड्राइव। हालांकि ये पेट्रोल है मैनुअल, हमने तो डीजल में ऑटोमेटिक बुक करी है। वो ये इंजन की फील तो कहीं ना कहीं आ जाती है, मेन तो वही है कि स्टांस कैसा है गाड़ी में बैठ के, आपको दिखता कैसा है बाहर से, और वाइब्रेशन है या नहीं है। ब्रेक्स भाई काफ़ी इंप्रूव कर दिए। मेरी मेरी जो थार है उसमें तो आपको पता ही है कितनी बुराई करता रहता हूँ ब्रेक्स के बारे में। X U V seven hundred में भी अच्छी थी, बट इसकी कुछ ज़्यादा ही बेटर लग रही है उससे भी ब्रेक्स, कि हाँ अप्लाई करते ही ना रुक रही है गाड़ी उस हिसाब से। और क्लच की बात करें मैनुअल में मुझे वैसे फ़र्क नहीं पड़ेगा, मैंने तो ऑटोमेटिक लेनी है, बट इसका क्लच जो है वो प्रॉपर प्रेस करना पड़ रहा है, उसके बाद ही गियर शिफ्ट हो रहा है। जैसे हमने टियागो में क्या हाफ क्लच में भी आप गियर शिफ्ट कर सकते हो, जो करना नहीं चाहिए वैसे तो, बट इसमें पूरा आपको दबाना ही पड़ेगा। और क्लच लाइट है तो इसलिए ट्रैफिक में भी ना दिक्कत नहीं होगी, आराम से, मतलब मैनुअल भी अगर आप लेते हो तो कोई दिक्कत होगी नहीं उसमें।
कई गाड़ियों में हार्ड होते हैं, सफारी और हैरियर का बहुत हार्ड है, तो उसमें क्या बड़ी परेशानी हो जाती है, ये पैर ना दुखने लग जाता है ट्रैफिक में, बट इसमें केस नहीं है, आराम से क्लच जो है वो प्रेस हो रहा है। स्टीयरिंग भी भाई इसका बिल्कुल लाइट है, जैसे अपना एक्स you we का था बिल्कुल वही फील दे रहा है चलाने में। बस फ़र्क इतना है कि इसमें आपको एडास नहीं मिलता और थोड़ी सी ये रफ एंड टफ गाड़ी है, जबकि जो X U V seven hundred थी वो थोड़ी लग्जरी साइड में थी। चलो जी टेस्ट ड्राइव जो है वो कंप्लीट हो गई है। Thank you so much sir, जल्दी बुला लो बस डिलीवरी के लिए।
Okay sir.
<laughs> सर कह रहे अभी दो साल तो भूल जाओ। <laughs> है वैसे चांसेस मिलने के कुछ?
नहीं, मिलने के चांसेस पूरे पूरे एक साल के अंदर अंदर आपको मिल जाएगी वैसे तो।
अच्छा हाँ, मतलब एक साल तो मिनिमम है, बाकी तो दो साल जाएंगे।
उम्मीद पूरी है। देखो देखते हैं अभी आगे क्या होता है।
चलो ठीक है सर, ओके जी।
ओके जी, ओके।
चलो जी घर चलते हैं फटाफट, बारिश आए उससे पहले। आया हूँ बाइक पे भाई, गाड़ी में आया होता तो टेंशन नहीं रहती, अब बाइक में भीगने का डर ज़्यादा है। ये खड़ी है भैया अपनी प्यारी प्यारी बाइक, let's go. हाँ हाँ देख लो भाई वही लफड़ा, पीछे मोड़ने में सो झंझट। भैया थोड़ा सा खिंचवाओगे? हेल्प लेनी पड़ जाती है यार, की करा मैं। ढलान पे है ना, ढलान पे तो और मुश्किल है। वो देखो भैया से भी नहीं खींच रही। बस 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 भैया, thank you. Let's go भाई लोग, घर निकले फटाफट। ऑनेस्टली बताऊँ ना भाई, मैं स्कॉर्पियो एन ना मैनुअल में नहीं लूंगा कभी भी, क्योंकि बहुत ज़्यादा ना मतलब क्लच दबाने वाले मेरे को चीज़ें पसंद नहीं है, मतलब ऐसे इतना हार्ड वो, और गियर शिफ्टिंग भी कुछ स्मूथ नहीं थी, थोड़ा सा मतलब ऐसे ना जोर लगाना पड़ रहा था, और इसलिए मैं नहीं चाहता। तो मेरे को ऑटोमेटिक की ज़्यादा आदत है, वैसे भी ऑटोमेटिक मुझे पसंद है तो लूँगा ऑटोमेटिक ही। बाकी जिसको मैनुअल का बहुत टाइम से एक्सपीरियंस है वो ऑब्वियसली मैनुअल लेगा तो उसे इतना फ़र्क लगेगा नहीं। दूसरी चीज़ भाई, गाड़ी अपने प्राइस के हिसाब से बहुत अच्छी है, बट जो मैं गाड़ी ले रहा हूँ वो सत्ताईस अट्ठाईस लाख की पड़ रही है। अब इतने में ही ना आपके पास ऑप्शन ये भी आ जाता है कि x you we seven hundred का आप A X seven L diesel all wheel drive भी ले सकते हो अट्ठाईस के आसपास, तो तो वो गाड़ी आपको ज़्यादा लग्जरी प्रोवाइड करेगी, ज़्यादा सेफ्टी प्रोवाइड करेगी, जैसे एडास वगैरह उसमें लेन कीप असिस्ट है, ऑटोमेटिक ब्रेकिंग है, वो सब चीज़ें आपको स्कॉर्पियो एन में नहीं मिलेगी। बट स्कॉर्पियो एन क्या आपको ऑफर करेगी, वो है उसका साइज़, अंदर से बाहर से हर जगह से उसके डायमेंशन, मतलब फील होता है भैया बिग डैडी ऑफ एसयूवीज है, है ना। मेरी एडवाइस आपको यही रहेगी, अगर आप एक फैमिली car ढूंढ रहे हो और आपको बिल्कुल टॉप वेरिएंट ही चाहिए, आपका तीस लाख के आसपास बजट है, तो आप भैया X U V seven hundred लेना, आपको ज़्यादा लग्जरी फील होएगी, स्पेस अंदर उसमें भी काफ़ी सही है, लास्ट रो तो ऑब्वियसली खैर अच्छी नहीं है, बट वैसे आपको सेफ्टी वाइज काफ़ी चीज़ें मिल जाएगी। और अगर आपको लौंडे लपाड़े आपको चाहिए भैया, हाँ जी गाड़ी मतलब छोटी फैमिली है, दो तीन लोगों की, इतना ज़्यादा कुछ लग्जरी नहीं चाहिए, रफ एंड टफ गाड़ी चाहिए, फोर व्हील ड्राइव हो, मस्त एकदम रोड पे चले ना, मतलब रोड प्रेजेंस दिखे, तो आप लो स्कॉर्पियो एन। बाकी आप देख लेना, मैंने तो X U V seven hundred भी रखी है और स्कॉर्पियो एन भी रख के देखेंगे, ठीक है जी। अब मिलनी तो दो साल बाद है, हालांकि दो साल तक मैं सोच भी नहीं रहा यार कौन पैसा खर्चेगा इतना, अभी x seven में लुट गया हूँ मैं पूरा। अब जो भी पैसा होगा या तो घर खरीदेंगे या फिर भैया अपने काम वाम में लगाएंगे, ये फालतू में अभी गाड़ियों वाड़ियों पे नहीं खर्चना पैसा मेरे को। अरे हट जाओ भाई, घर जाना है जल्दी जल्दी, बारिश आ गई तो दिमाग की दही हो जाएगी। और आज देखनी है भैया मुझे ब्रह्मास्त्र, Finally प्लान बन रहा है अपने कॉलेज वाले दोस्तों के साथ कि देख ही लेते हैं। कल रिलीज हुई थी, कल मैं जा नहीं पाया, आज भी भीड़ भड़क्का ज़्यादा होगा, पता नहीं टिकट मिलेगी या नहीं मिलेगी। मिल गई तो मज़ा आ जाएगा, नहीं मिली तो जय राम जी की, है ना। ओ शिट भाई बारिश हो गई शुरू, shit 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 shit, बारिश हो गई, बूंदे आ रही है हाथ में। हट जाओ भैया हट जाओ, घर जाना है मुझे, फटाफट हट जाओ। ओ जी होम स्वीट होम, यहाँ खड़ी करते हैं भाई। और बारिश आई नहीं उतनी तेज जितना मैं सोच रहा था।
Seventy-five years later.
चलो जी निकल गया हूँ मैं ब्रह्मास्त्र मूवी के लिए। फाइनली किस्मत अच्छी रही कि भाई टिकट मिल गई एंड टाइम पे। अब वहाँ जाके भीड़ तो ऑब्वियसली मिलेगी, बट अपनी सीट फिक्स है तो कोई टेंशन नहीं। पहुँच तो गया हूँ भाई, बट आज पक्का लेट, मतलब दस पंद्रह मिनट की मूवी छूटेगी क्योंकि आठ चालीस का शो था, आठ पचपन हो चुके हैं और अभी भी पार्किंग में हूँ। ऊपर जाते जाते तो सवा नौ हो जाने लग रहा है।
क्या बात। बोलो बोलो दुर्गा माँ की, बोलो बोलो दुर्गा माता की।
चलो जी मूवी जो है वो ख़त्म हो गई है। सही थी movie, but V F x होते ना भाई, वो मतलब लग रहा था कि पैसा खर्चा हुआ, मज़ेदार।
A few minutes later.
घर पहुंच गया हूँ भाई और मुझे ऐसा लगता है ब्रह्मास्त्र में ना मॉडर्न एरा और पुराने टाइम को थोड़ा मिक्स करके ना अजीब सा ही कुछ हो गया, बट अच्छी थी मूवी, मज़ा आया वी एफ एक्स की वजह से। स्टोरी लाइन भी ठीक थी। आपको कैसी लगी, आपने देखी नहीं देखी वो भी नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। बाकी इस वाले ब्लॉग के लिए इतने रखते हैं भाई, मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Till then good bye and as always, तीखे रास्तों पे नहीं पड़ना फीका। शांत हो जा ब्रूनो भालू, ऐसे नहीं करते। चलो जी टाटा बाय बाय।